हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? फिर से दोस्तों नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से परमानेंट रिक्रूटमेंट से जुड़ा हुआ नोटिफिकेशन इस वीडियो में शेयर किया जाएगा। PGT, TGT, PRT, librarian and others post code से जुड़ा हुआ डिटेल नोटिफिकेशन आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया जाएगा। आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक जरूर से ज़रूर देखें, पूरी डिटेल कवर करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों आपके पास क्या एज क्वालिफिकेशन होना चाहिए, क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, पोस्टें कितनी आई है, कब तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कब से कब तक। एंड इनके अलावा दोस्तों बात करें PRT music librarian non teaching post code से जुड़ा हुआ भी नोटिफिकेशन इसी वीडियो में शेयर किया जाएगा। आप वीडियो के इन तक बने रहें। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन देख लें, जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से रिक्रूटमेंट ड्राइव 2024 और 25 के लिए जारी किया गया है। Recruitment of principal post code, post graduate teacher, trained graduate teacher, miscellaneous teacher and category teacher in Navodaya Vidyalaya Samiti के तरफ से अनाउंसमेंट कर दिए गए। यहाँ पे इनकी ओपनिंग और क्लोजिंग डेट भी जारी कर दी गई है। दोस्तों इससे पहले आप यहाँ पे जान लें कैसे कौन कौन से कैंडिडेट हैं जो PGT, TGT, PRT and masculine subject के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जो वैकेंसी जारी की गई है यहाँ पे देख लिए होंगे, आप पोस्ट कोड देख लें तो प्रिंसिपल जो पोस्ट कोड के लिए वैकेंसी जारी की गई है, टोटल जो वैकेंसी रिलीज की गई है बारह वैकेंसी रिलीज की गई। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख लें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो पीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए जो पोस्ट जारी की गई तीन सौ संतानवे पदों पर जारी की गई, जिसमें बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, कॉमर्स है, economics, English, geography, Hindi, history, mathematics, physics, computer science, total ग्यारह सब्जेक्ट पर वैकेंसी को निकाला गया, जिसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग वैकेंसीज जारी की गई। जिसमें देख लें अनरिजर्व में एक सौ अस्सी, ई डब्ल्यू एस में पैंतीस, ओ बी सी में एक सौ दो, एस सी में पचपन, एस टी में पच्चीस, ओ एच के लिए छः, बी एच के लिए ओ एच में पाँच और एच आई के लिए छः, अदर्स में पाँच वैकेंसीज को रिलीज किया गया है। इनके अलावा बात किया जाए ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी वाले जो हैं टोटल छः सौ तिरासी वैकेंसीज रिलीज की गई हैं। तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए ही बड़ी खुशखबरी जारी की गई है। English, Hindi, mathematics, science, social science पांच सब्जेक्टों पर जारी किया गया है। जिसमें अनरिजर्व की बात करें दोस्तों तो दो सौ पचासी वैकेंसी, ई डब्ल्यू एस में छाछठ, O B C N C L पे एक सौ बयासी, एस टी पर एक सौ एक, एस टी पर उनचास, टोटल छः सौ तिरासी वैकेंसी एंड ओ एच के लिए आठ, बी एच एच आई के लिए सात सात, अदर्स में भी सात वैकेंसीज को रिलीज किया गया। इनके अलावा बात करें जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर हैं, थर्ड लैंग्वेज जो ग्रुप बी पोस्ट कोड के लिए देख लें, जिसमें से देश की टोटल जो है तीन सौ तिरासी वैकेंसी जारी की गई। आसामी, बोडो, गारो, गुजराती, कन्नड़, काशी, मलयालम, मराठी, मिजो, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू वैकेंसी भी रिलीज की गई है। वहीं मैस्कुलाइन जो कैटेगरी के टीचर हैं वहाँ पे देख लें टोटल एक सौ इक्यासी, जिसमें music teacher, art teacher, PT male teacher, PT female teacher, librarian post code के लिए भी जारी किए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख ही लिए होंगे। अब पूरे विस्तार से यहाँ पे देख लें जो एज क्राइटेरिया या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके पास कितनी होनी चाहिए तो फॉर्म को अप्लाई नवोदय विद्यालय में कर सकते हैं। तो जो प्रिंसिपल पोस्ट कोड के लिए हैं देख लें पे स्केल इनको दिया जाएगा अठहत्तर हज़ार आठ सौ से लेके दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये। एंड अपर एज लिमिट यदि प्रिंसिपल पोस्ट में आज अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों तो पचास साल के आप ऊपर नहीं होने चाहिए। इनके साथ में दोस्तों जो एसेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, मास्टर डिग्री रिकॉग्नाइज पचास परसेंट अंकों के साथ और बीएड किए हों तो फॉर्म को अप्लाई प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनके अलावा देख लें जो पीजीटी वाले हैं, जो पोस्ट कोड यहाँ पे देख लें कितने पोस्ट कोड हैं एंड यहाँ पे पे स्केल देख लें तो पे स्केल है दोस्तों सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेके एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ रुपये pay matrix and upper age limit not exceed forty year, यानी चालीस साल के ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे देख लें जो क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, टू ईयर का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए पचास परसेंट अंकों के साथ, साथ में आपके पास बीएड कंप्लीट हो। यदि आपने इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट नहीं किया है तो मास्टर डिग्री आपकी कंप्लीट होनी चाहिए पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करने के लिए। जिसमें पीजीटी इंग्लिश में यदि अप्लाई करना चाहते हैं तो इंग्लिश की सब्जेक्ट कंप्लीट हो मास्टर डिग्री में, हिंदी के लिए हिंदी की, फिजिक्स के लिए physics, applied physics, electronic physics, nuclear physics में कोई दो सब्जेक्ट, केमिस्ट्री के लिए केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री, मैथमेटिक्स के लिए अप्लाइड मैथमेटिक्स या मैथमेटिक्स नॉर्मल, इकोनॉमिक्स के लिए देख लें, हिस्ट्री के लिए देख लें, जियोग्राफी, कॉमर्स, बायोलॉजी पर देख लें, botany, zoology, life science, bio science, genetic, microbiology, biotechnology, micro bio, plant psychology में से कोई दो सब्जेक्ट आपने किया हो तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनके साथ में आपके पास बीएड एंड की डिग्री हो और सीटेट की पेपर नंबर सेकंड आप पास किए हो तो देख लें। इनके अलावा पीजीटी की कंप्यूटर साइंस की भी वैकेंसी निकाली गई है, जिनमें बात करें एटलीस्ट पचास परसेंट अंकों के साथ एनी वन आप फॉलोइंग होना चाहिए, चाहे बी हो, बी टेक किए हो एंड कंप्यूटर साइंस IT के माध्यम से, तो आप पीजीटी कंप्यूटर साइंस में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
इनके अलावा टीजीटी पर, पीजीटी पर भी थर्ड लैंग्वेज की वैकेंसीज निकाली गई हैं और पीजीटी में भी देख लें। इनके अलावा आसामी बोर्डों में उर्दू तक टोटल इतनी पोस्ट कोड में भी वैकेंसीज को निकाला गया है। देख लें जो इसके लिए एसेशनल क्वालिफिकेशन होने चाहिए। तो टीजीटी में फॉर्म अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपकी जो सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये। अपर एज लिमिट थर्टी फाइव से ऊपर नहीं होनी चाहिए यदि आप टीजीटी में फॉर्म अप्लाई करना है। आपके पास देख लें क्या क्या क्वालिफिकेशन हो तो टीजीटी में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फोर ईयर का इंटीग्रेटेड डिग्री पचास परसेंट अंकों के साथ हो, साथ में आपके पास या तो फिर बैचलर डिग्री हो, जैसे टीजीटी हिंदी के लिए हिंदी की, इंग्लिश के लिए हिंदी की, थ्री थ्री ईयर का डिग्री कोर्स हो तो टीजीटी में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी मैथ के लिए देख लें अलग अलग सब्जेक्ट पर, एंड टीजीटी साइंस की में जूलॉजी या केमिस्ट्री होना चाहिए बॉटनी के साथ में दो सब्जेक्ट, तो आप टीजीटी के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। TGT social science, TGT third language में देख लें तो यदि आप म्यूजिक टीचर बनना चाहते हैं तो अपर एज लिमिट देख लें थर्टी फाइव के ऊपर नहीं होनी चाहिए म्यूजिक बन टीचर बनने के लिए। इनके अलावा जो पोस्ट आर्ट की निकली है यहाँ पे देख लें, PT female and librarian post code के लिए देख लें, university degree in library science from recognise institution के माध्यम से किए हों, या फिर दोस्तों working knowledge of English Hindi का ज्ञान होना चाहिए तो इनमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एज का रिलैक्सेशन देख लें, जितनी एज का रिलैक्स दिया जाएगा क्राइटेरिया जो रहेगा तो एसटी और एससी कैंडिडेट को पाँच सालों की छूट दी जाएगी पर सब वैकेंसीज में। अदर बैकवर्ड के लिए तीन सालों की, वुमेन ऑल कैटेगरी चाहे पीजीटी में भरना उनको, टीजीटी या मिसक्लाइन कैटेगरी टीचर में तो दस सालों की छूट रहेगी। एनवीएस एम्प्लॉय के लिए नो एज बार कोई नहीं है। कैंडिडेट थ्री ईयर का यदि सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब किया तो पाँच सालों की, person ordinary domicile state Jammu and Kashmir को पाँच सालों की छूट। इनके अलावा पर्सन विद डिसेबिलिटी हो तो S T S C category पंद्रह साल, ओबीसी के लिए तेरह साल, जनरल कैटेगरी को दस साल की अलग से छूट इनको दी जाएगी। परीक्षा यहाँ पे सिटी देख लें, जो आपका मोड ऑफ सिलेक्शन है तो क्या क्या रहने वाला है, तो आप पहले यहाँ परीक्षा तिथि देख लें, देख ही लिए, साथ में देख लें किस सेंटर में आपका पेपर होगा, अपने स्टेट बाय यहाँ पे सभी विस्तार से देख लें, चाहे उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो या फिर अन्य स्टेट हो, सभी की जारी की गई हैं। यहाँ पे देख लें जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दिया जाएगा प्रिंसिपल पोस्ट कोड के लिए देख लें, जो part first, part second, part third, part fourth, part fifth, पांच पार्टों मिला के 150 का सिलेबस जारी किया गया है। पीजीटी में दोस्तों यदि बात करें तो पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन, पार्ट चार, पार्ट पाँच एंड पार्ट सिक्स पर यहाँ पे देख लें जो जनरल पार्ट ए पर जनरल अवेयरनेस दस नंबर के आएंगे, रीजनिंग एबिलिटी दस नंबर की, आईसीटी दस नंबर का, एप्टीट्यूड दस नंबर का and domain knowledge subject specific होती है उसको अस्सी नंबर दिए जाएंगे और रिटर्न का तीन घंटे का पेपर आपका लिया जाएगा। इनके अलावा बात करें तो दोस्तों जो पार्ट सिक्स में है देख लें, लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट है, जिसमें जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी के 10-10 टोटल 20 मार्क के कुल मिला के 150 नंबर का इसका पेपर लिया जाएगा पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करने के लिए। वहीं टीजीटी में देख लें जो जनरल एक में अवेयरनेस का 10 नंबर लिया जाएगा। इनके अलावा पार्ट सेकंड में देख लें जनरल रीजनिंग एबिलिटी 10 नंबर की, नॉलेज आईसीटी 10 नंबर का, टीचिंग एप्टीट्यूड 10 नंबर का, एंड जो पाँच में देख लें डोमेन नॉलेज है, सब्जेक्ट स्पेसिफिक होती है, उनको 80 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। इनके अलावा पार्ट सिक्स में देख लें लैंग्वेज की दो लैंग्वेज पर क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह नंबर के पूछे जाएंगे। और बात करें दोस्तों इनके अलावा जब भी फॉर्म अप्लाई करेंगे दोस्तों प्रिंसिपल पोस्ट कोड के लिए दो हज़ार रुपये का चार्ज लगेगा फीस, पीजीटी पर अट्ठारह सौ रुपये का, टीजीटी मस्कुलाइन कैटेगरी टीचर की पंद्रह सौ रुपये की फीस लगने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों।